Hi everyone, मैं हूं जीत एंड हम फिर से कंटिन्यू कर रहे हैं अपने little nightmare की सीरीज़ को। एंड जो आप ये क्लिप्स देख रहे हो ना, ये पिछले मिशन के रिकैप्स हैं। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो एक बार जाके ज़रूर चेकआउट करना, काफ़ी ज़बरदस्त मिशन था। एंड इस वीडियो के लास्ट में मैं पिछले मिशन को भी अटैच कर दूंगा, सो आप लोग वहां से भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो do not forget to subscribe. तो चलिए हम शुरू करते हैं अपने आगे की जर्नी को बिना टाइम को वेस्ट किए हुए। तो भाई पिछले मिशन में ना हम कैसे भी करके अपनी जान बचाकर यहाँ तक पहुँच गए थे और यहाँ से अपना एक नया चैप्टर स्टार्ट होने जा रहा है जिसका नाम है the ladies quarter. तो चलो देखते हैं भाई, ये क्या यार, मिशन शुरू नहीं हुआ और little को भूख लग गई। क्या सीन है यार छोटे, पिछले ही मिशन पे तो तूने चूहा खाया था एक। चल अभी भाई यार सच में प्रॉब्लम हो रही है, इसको बहुत ज़्यादा भूख लग रही है। तो सबसे पहले तो कुछ यार खाने का जुगाड़ करना पड़ेगा, तभी ये मिशन पूरा कर पाएगा। चल छोटू आगे देखते हैं क्या सीन है। क्या बात है यार, ये मिल गए छोटे छतरी। भाई ये बहुत प्यारे हैं यार, ये हमारी हर जगह मदद करते हैं, रास्ता दिखाते हैं। और यहाँ पर बेचारा खाना लेके खड़ा है यार little के लिए। चल ठीक है little, खा ले। और एक तो यार टेबल के ऊपर भी है यार वो छोटा छतरी। भाई ये अंधा हो गया लगता है। अबे ये क्या कर दिया यार इसने, मर गया भाई। ये पूरा का पूरा हैवान बन चुका है यार। भाई साहब उसने इसको मीट स्टिक दिया और ये उसको खा गया और अभी ये डांस कर रहा। भाई ये कैरेक्टर ना अपने से काम करता भाई, बहुत खतरनाक तरीके से। भाई पिछले एपिसोड पे तो ये गले मिल रहा था उससे यार। क्या सीन चल रहा है भाई, ये आदमी ना बहुत खतरनाक होता जा रहा है। और हो सकता है ना इसका आज आखिरी एपिसोड होगा अपनी little nightmare सीरीज़ का, अगर हमने उसको लेडी को लिपटा लिया तो। भाई ये देखो, ये वही है भाई जो शुरू पे दिखी थी अपने को भूत। आज तो यार फुल अपने लगने वाले हैं। तो ये लिफ्ट है, शायद ऊपर साइड जा रही है, लेकिन इसको खोलने के लिए ना अपने को कुछ ढूंढना होगा। भाई यार ये छोटे छतरी की मौत यार भूल नहीं पा रहा हूँ मैं, बड़ा हरामी बच्चा है यार, इसको मैं अच्छा मानता था। चल भाई इसे खोल ले तू अपना गेट। ये देखो यार अभी उसको भी खा गया और इस पर अभी जान भी नहीं आई। खोल ले भाई। ठीक है भाई अपनी लिफ्ट तो आ गई नीचे। अब चलते हैं अंदर और देखते हैं क्या अपने नए चैलेंजेस होने वाले हैं। ये क्या जगह है यार, पूरा भाई पर्पल कलर की फ्लोरिंग वगैरह। इस साइड तो कुछ नहीं है और भाई इसी साइड रास्ता दिख रहा है, यहीं से चलते हैं, जो भी होगा देखा जाएगा। ये वैसे भी अब हैवान बन चुका है, मेरे को डर भी नहीं लगता कि साला क्या कहूँ भाई मैं। ये क्या पेंटिंग थी भाई।
सामने तो गेट है लेकिन भाई ताला बंद है यार, कितने ताले खुलवाओगे तुम लोग। तो अब अपने को सबसे पहले भाई लोग चाबी ढूंढनी होगी। यहाँ पर क्या है भाई, पीछे भी रास्ता बंद है, ऊपर भी कुछ नहीं। भाई गाना कौन गा रहा है यार? भाई जब ये गाना बजता है ना तो पक्का कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आने वाली होती है। ये क्या है यार? अच्छा मैनीक्यून है। एक मिनट एक मिनट little रुक जा भाई। ये है भाई मेन चुड़ैल, लेकिन उसमें तो मिरर है ही नहीं यार, ये बाल कहाँ देखकर बना रही है। मैं क्या करूँ, चुपचाप से निकल के जाऊँ क्या? आगे तो रूम है, चलो एक बार चल के देखता हूँ क्या होता है। अबे ये क्या यार, इसने तो हवा पे उठा दिया little को। भाई इस बार ना मैं चुपचाप से क्राउच करके जाऊंगा ताकि इसको पता ना चले। little यार निकलना धीरे धीरे, अगर वो पीछे देख ली ना तो भाई तेरे को हवा पे उड़ा देगी वो। लेकिन यार मेरे को एक चीज़ समझ नहीं आ रही, उस पर मिरर है नहीं तो वो देख क्या रही भाई, इसकी क्या दुश्मनी है शीशे से। लेकिन भाई अपने को क्या चुपचाप से अंदर चलना है और चाबी ढूंढनी है सबसे पहले तो। यहाँ पे सामने भाई एक दिख रहा है छोटा सा कवर टाइप का, यहाँ पे देखता हूँ। इसके ऊपर मैं नहीं भाई little इसके ऊपर नहीं जा पा रहा यार। और यहाँ पर क्या है भाई, यहाँ पर तो एक बेड है यार अच्छा सा, क्या बात है यार। little ये देखो यार, ये जंप करने लगा भाई, इसकी भी गलती नहीं है यार, इतने दिनों से वहाँ पर सड़े सी जगह पर रह रहा है ना, तो इतनी अच्छी जगह देखकर थोड़ा सा बौखला जाता है अपना छोटू। लेकिन यार ये चाबी कहाँ है भाई, मेन टारगेट चाबी ढूंढना है यहाँ, एंजॉय करना नहीं है। यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर तो चेयर है यार, इसके ऊपर कहाँ रखी होगी। लेकिन वो सामने क्या है भाई, वो फ्लास्क पे पेंटिंग वगैरह जिसमें की गई है। एक मिनट little, इन सब चीज़ों को छोड़ और हम चलते हैं सीधे सामने। भाई मेरे को ना, मेरे को लग रहा है इसी पे है, चलना इसको फोड़ के देखते हैं। क्या बात है यार, यहीं पे थी। लेकिन एक मिनट भाई, शोर हुआ है तो वो कहीं चुड़ैल कहाँ गई? चुपचाप से मैं थोड़ी देर छुप जाता हूँ भाई और फिर देखता हूँ। यहाँ से तो कुछ दिख नहीं रहा है, पर धीरे धीरे अपने को चलना पड़ेगा। चल little, देखते हैं क्या सीन है आगे का। कहाँ गई यार, नहीं है यहाँ पर भाई, ऊपर तो नहीं चिपट गई, कहाँ है भाई, बुरे फंस गए यहाँ पर तो। चल जल्दी little, यहाँ से निकलते हैं भाई, और ताला खोल के ना अपने को जाना भी है उस गेट के पार, तभी आज हम इसको बाहर निकल पाएंगे भाई यहाँ से। ये मिरर कैसा यार, ये मिरर बड़ा अजीब लग रहा है मेरे को, मैं इसको कब से देख रहा हूँ। अभी देखो, अभी little की सारी हेकड़ी निकल गई, अभी उसको बेचारे को छोटे छतरी को खाना था तो खा गया ऐसे ही। ये ये क्या है यार, ये तो मैनी क्यों ना भाई, डर गया मैं।
चल छोटे फुल स्पीड पे निकल। भाई क्या हॉन्टेड घर है यार, यहाँ कोई रह रह तक नहीं रहा, इधर तो नहीं है कहीं। चल भाई खोल यहाँ से ताला और देखते हैं क्या भाई अगली लोकेशन अपनी। चल छोटे लाइटर ऑन कर ले और निकलते हैं यहाँ से चुपचाप। अबे ये क्या था यार, ये क्या आवाज़ थी? कौन है बे, कौन डरा रहा अपने को? भाई little पीछे मत जा यार, ज़्यादा हिम्मत दिखाने की ज़रूरत नहीं भाई, मर जा मर जाएगा बिना मतलब को। जल्दी भाग, मेरे को डर लग रहा है यार यहाँ पर। अबे मर गए, ये पीछे थी, जल्दी कर भाई little, भाग भाग भाग। अबे ये क्या यार, ये तो अपने को पूरा ऐसे ही उठा देती है। इस बार पकड़ के दिखा तू, जल्दी कर little, स्लाइड कर। क्या बात है भाई, जान बची यार उससे। काफ़ी खतरनाक है यार, बिना पकड़े हवा पे उड़ा देती है अपने को। यहाँ से यार रास्ता बंद दिख रहा है मेरे को। ये क्या है, यहाँ पर कुछ जुगाड़ बन सकता है क्या? नहीं little यहाँ पर कुछ नहीं, अपने को चलना पड़ेगा भाई। लाइटर ऑन करो भाई, रास्ता है तो यार इधर साइड है, है रास्ता मिल गया। ये क्या है भाई यहाँ पर, ये क्या है भाई, इतनी सारे ये मैनिक्यून पड़े हुए हैं। लेकिन फुल स्पीड पे निकलता रहा little, जहाँ पे अपने को रास्ता दिख रहा है, रिस्क नहीं लेना। ये यहाँ पे बंद है, इसको तो खोल लूँगा, कोई दिक्कत नहीं। चल भाई आगे। ये कैसा रूम है यार, यहाँ पर तो भाई आगे रास्ता बंद है यार यहाँ भी। अब क्या करें भाई, यहाँ पर अच्छा फंस गए भाई वहाँ से आगे। कपड़े वगैरह रखे हुए हैं। मुझे सारा का सारा मामला ना समझ में आ गया। इस लेडी को ना मिरर से भी कुछ प्रॉब्लम है और लाइट से भी कुछ प्रॉब्लम है, क्योंकि ये ना अंधेरे अंधेरे पे भाग रही है। तो एक काम करता हूँ भाई, मैं इस मिरर को बाहर लेके चलता हूँ ना और देखता हूँ कि शायद इससे अपनी बात बन जाने वाली है। और आज ना ये बचने वाली नहीं है, क्योंकि यार इतना परेशान के करके रखा था इसने। भाई वो है यार, खड़ी है, आजा चुड़ैल, आज तेरा अंत आने वाला है, रुक जा। अबे ये कहाँ गई यार, ये तो जादूगर भी है भाई। ये लाइट क्या जल रही है अपने पे? भाई साहब समझ गया पूरा मैटर, क्या बात है little. इसको ना लाइट रिफ्लेक्ट करना है, उससे ये मर जाएगी, मैं समझ गया भाई। ये रिफ्लेक्शन से मरेगी, लाइट से, इसीलिए वो शीशा रखा हुआ था एक सही। जल्दी कर little, पीछे है ये बात, आ जा। लेकिन यार ये कितनी बार अपने को करना पड़ेगा। little लाइट को फॉलो कर भाई जल्दी से, आज इसका अंत आने वाला भाई। कहाँ है, आजा सामने आ, कहाँ गई भाई? ये ये रही, ये रही, ये गायब हो जा रही यार। आजा आजा, क्या बात है। लेकिन यार ये मर क्यों नहीं रही यार, ये बार बार आ रही है। little फिर से उठा ले तू, और लाइट को तू फॉलो करते रहना बस।
ये लाइट आ गई फिर से यहाँ पर, लेकिन ये है कहाँ? पीछे है, अपने पीछे है भाई। फिर गायब हो गई यार, आगे पीछे से आ रही है। आजा सामने आना, हिम्मत है तो चुड़ैल। क्या बात है, ये ले। लेकिन यार little को भी झटका लग रहा है यार, वो भी कहीं मर ना जाए मेरे को लग रहा है भाई। जल्दी कर जल्दी कर, पास में नहीं आनी चाहिए। ये मर क्यों नहीं रही यार? मैंने चार पांच बार कर लिया। रुक जा, जल्दी कर little. क्या बात है भाई, मर गई शायद, शीशा भी टूट गया इसका। लेकिन little को भूख लग रही है फिर से, और भाई साहब इसकी बहुत गंदी मौत होने वाली है। अब मैं इस बार little को मना भी नहीं करूँगा, इसको तो पक्का खा जा तू। और सौ परसेंट भाई ये इसी को खाएगा, क्योंकि और कोई चीज़ है नहीं यहाँ पर खाने वाली। इसकी गर्दन दिख रही है यार, बढ़िया, पकड़ इसको, ये ले। भाई यार ये क्या है, ये एलियन वगैरह है, ये बच्चा क्या चीज़ है यार। यहाँ से भाई इसकी कहानी ख़त्म हो गई। और ये क्या यार, ये काली शक्तियों जैसे क्या निकल रहा है भाई, आ रहा है एवेंजर टाइप में। चल बच्चे अपना फेस रिवील करेगा क्या? दिखा दे अपना फेस, दिखा दे यार। चल चल थोड़ा सा और। नहीं यार लाइट बंद हो गई। ये कहाँ पर आ गए हम भाई? अभी मिशन एंड नहीं हुआ है। और ये क्या चीज़ है यार, यहाँ पे तो वो सारे के सारे गेस्ट हैं उस चुड़ैल के। लाइटें टूट रही हैं यार जैसे जैसे little चल रहा है भाई। क्या सीन चल रहा है यार। यार ये मोटे भाई, ये तो मोटे हैं वही, ये भी सब के सब मर रहे हैं यार। इनसे भी कुछ निगेटिव एनर्जी आ रही भाई little के पास। क्या बैड एस ending है भाई साहब, मज़ा आ गया यार। ये सारे के सारे मोटे भी मरे जा रहे हैं यार। इनकी मेन बॉस ख़त्म हो गई तो ये कैसे बचेंगे भाई। बहुत ज़्यादा खतरनाक निकला यार ये अपना little. सब भाई सब के सब मर गए यार। और सामने अपना गेट है और शायद हम इस जेल से अब आज़ाद हो चुके हैं। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा है तो do not forget to subscribe. इसका अगला सीज़न बहुत ही जल्द आऊँगा। और अभी फ़िलहाल कल से अपनी एक horror सीरीज़ स्टार्ट होने जा रही है, तो आप लोग लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक मैं आपसे लेना चाहूँगा बाय।